Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम Jiwaji विश्वविद्यालय के द्वारा जारी की गई संशोधित अधिसूचना लेकर आए हैं, जो कि M A, M S C, M com first semester के छात्रों के लिए जारी की गई है। तो चलिए देखते हैं इस अधिसूचना में उन्होंने क्या लिखा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यह अधिसूचना क्रमांक 532 और डेट दे रखी है 15 मार्च 2021 की, और साथ ही साथ उन्होंने एक और टीप लगा रखा है अंतिम अवसर का। तो यह जो कि यह बता रहा है कि यह जो है आपको फॉर्म भरने का यह अंतिम अवसर होगा पीजी फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए। इसके बाद देखते हैं क्या लिखा है। तो सर्व संबंधितों के सूचनार्थ यह अधिसूचित किया जाता है, स्नातकोत्तर M A, M com, M S C और होम साइंस प्रथम सेमेस्टर महाविद्यालय के संस्थागत नियमित भूतपूर्व ए टी के टी परीक्षा 2020 में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों के लिए परीक्षा आवेदन पत्र भरने की तिथियां निम्नानुसार घोषित की जाती हैं। अब वो तिथि क्या है देखिए, तो परीक्षा आवेदन पत्र नियमित शुल्क के साथ महाविद्यालय में जमा करने की जो तिथि है वह क्या है, 17 मार्च 2021 दे रखा है M A, M S C और MCom के लिए। साथ ही साथ जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, नियमित हैं, उनके लिए परीक्षा शुल्क दे रखा है 955 की और MSc के लिए one thousand four hundred eighteen rupees. फिर संस्थागत भूतपूर्व छात्र का परीक्षा शुल्क है one thousand two hundred fifty five, same यहाँ भी one thousand two hundred fifty five और one thousand seven hundred eighty rupees, सत्रह सौ अस्सी रुपये MSc होम साइंस के छात्रों का लगेगा। ए टी के टी अगर छात्र की बात करें तो छः सौ रुपये प्रति विषय के हिसाब से आप अपना परीक्षा शुल्क जमा करेंगे। फिर आपको परीक्षा फॉर्म महाविद्यालय में सबमिट करना है। परीक्षा आवेदन पत्र महाविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय को भेजने की अंतिम तिथि क्या है, 18 मार्च 2021 है। यानी कि आपका ये जो परीक्षा फॉर्म है 16 तारीख और 17 तारीख दो दिन के लिए ओपन किया गया है, आप अपना परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। फिर इसके बाद उन्होंने लिखा है कि ऐसे परीक्षार्थी जिन्होंने MA की कक्षाओं में प्रायोगिक विषय लिया है, ऐसे छात्रों को प्रायोगिक शुल्क के रूप में चार सौ रुपये अतिरिक्त राशि जमा करनी होगी। यह राशि ऑनलाइन परीक्षा शुल्क में जोड़ी जाएगी। क्लियर। समस्त महाविद्यालय के प्राचार्यों के लिए एक नोटिस दे रखा है कि समस्त महाविद्यालय प्राचार्यों को निर्देशित किया जाता है कि वे अपने महाविद्यालय प्रथम सेमेस्टर के समस्त नामांकन आवेदन पत्र तत्काल विश्वविद्यालय में जमा करें। जमा न करने की स्थिति में यह मान लिया जाएगा कि आपके विश्वविद्यालय में, वो महाविद्यालय में कोई भी छात्र नामांकित नहीं है। तो कुल मिला के यह जो सूचना है पीजी फर्स्ट सेम रेगुलर भूतपूर्व ए टी के टी परीक्षार्थियों के लिए है कि उनका परीक्षा फॉर्म एक दिन के लिए यानी दो दिन के लिए 16 मार्च और 17 मार्च के लिए फिर से ओपन किया गया है। यह अंतिम अवसर होगा। इसके बाद फिर पोर्टल को बंद कर दिया जाएगा परीक्षा फॉर्म भरने के लिए। तो अगर ऐसे छात्र जो कि भी परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाए किसी कारणवश, वो इन दो तिथियों में अपने परीक्षा फॉर्म भरकर जल्द से जल्द महाविद्यालय में सबमिट कर दें।
और आपकी एक चीज़ और, आपकी जो परीक्षा है वह ओपन बुक प्रणाली से यानी असाइनमेंट के माध्यम से होगी। तो आप अपना महाविद्यालय से ये पता कर कर कि आपके असाइनमेंट किस प्रकार से जमा किए जाएंगे, किस प्रकार से प्राप्त होंगे क्वेश्चन पेपर, आप उसके असाइनमेंट भी भर लिख कर महाविद्यालय में सबमिट करेंगे, जिसके आधार पर आपका इस सेमेस्टर का मूल्यांकन किया जाएगा और आपकी मार्कशीट जनरेट की जाएगी। क्लियर? तो ये थी हमारे द्वारा दी गई जानकारी Jiwaji विश्वविद्यालय की संशोधित अधिसूचना। इसके अलावा कोई और अपडेट आती है तो उसको हम अपने चैनल पर लेकर आएंगे। तब तक चैनल साथ बने रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.